आज हम लोग बनाएँगे हरे मटर से ये नए तरीके का नाश्ता जो हरे मटर खाना पसंद करते हैं, उसके लिए ये रेसिपी बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि अगर आप इस तरह से ये नाश्ता बनाएँगे तो आपका ये नाश्ता बिल्कुल परफेक्ट तरीके से क्रिस्पी और tasty बनेगा। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने फ्रेश मटर लिया है एक बॉल, जिसे मैंने एक एक उबाल आने तक इसे एक बॉयल कर लिया था, थोड़ा सा कुक कर लिया है ताकि इसे ग्राइंड करने में कोई परेशानी ना हो। और दो पीस हरी मिर्च मैंने लिया है और सात से आठ पीस लहसुन की कलियाँ लिए है। और यहाँ पर देखिए हाफ इंच का अदरक का टुकड़ा भी लिया है। इसे सारी चीज़ों को मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके दरदरा सा इसे पीसना है, पूरा फाइन नहीं पीसेंगे। अब चलते हैं दूसरे प्रोसेस पे। अब यहाँ पे देखिए मैंने एक कप से कुछ कम मैंने बेसन लिया है और अब इसमें ऐड करेंगे सूजी। इसको फुल कप एक कप कर देंगे, यानी कि चार चम्मच इसमें अगर सूजी लग रहा है, अगर आपका पाँच चम्मच लगता है तो कोई बात नहीं, आप डाल सकते हैं। और अब इसे मैं, मैंने तो चार चम्मच लिया है। अब इसमें डाल करके अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे दोनों चीज़। देखिए फुल कप हो गया है। अब इसे मिक्सिंग बॉल में डाल करके इसे मिक्स कर लेंगे दोनों चीज़ों को अच्छे से, बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लें, दोनों चीज़ों को मिक्स कर लें। इसकी जो है कंसिस्टेंसी जो है बिल्कुल रनिंग रखनी है हमें। अब इसमें पानी थोड़ा-थोड़ा सा डालेंगे और इसे एक लिक्विड बिल्कुल जिस तरीके से आप मट्ठा बनाते हैं बस वही कंसिस्टेंसी में रहेगी ये इसकी। इस तरीके से अच्छे से इसे घोल लें बहुत अच्छा सा, इसे लम्स बिल्कुल नहीं होना चाहिए। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें बहुत अच्छे से। इस तरीके से आप मिक्स कर लें। इस तरह से देखिए बहुत ही पतला सा मैंने इसका मैं मेरा जो है एक गिलास पानी मैंने इसमें डाल दिया है पूरा का पूरा। इस तरीके से आप देख सकते हैं, मैं चम्मच से बिल्कुल उठा करके आपको दिखा रही हूँ कि बिल्कुल ही लिक्विड बन गया है ये। इसी तरीके से रखना है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने वन एंड हाफ टी स्पून मैंने नमक ऐड किया है, वन टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और वन टीस्पून मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे क्योंकि चटपटा सा स्वाद आएगा। और अब यहाँ पर है हाफ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर भी ऐड कर लेते हैं। और इसे चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर चाट मसाला आप यूज़ कर सकते हैं। वन टीस्पून मैंने यहाँ पर अमचूर पाउडर यूज़ किया है और हाफ टी स्पून काला नमक ऐड कर दें। इन सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें मिक्स कर दें। सारी चीज़ें बहुत ही टेस्टफुल लगती है। अब इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर लें, तभी इसमें वेजेस भी कुछ ऐड करेंगे।
ये बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनता है इस तरीके से। अब देखिए मैंने कुछ वेजेस मैंने ले लिए हैं। मैंने शिमला मिर्च मैंने दो चम्मच लिया है और बीन्स मैंने दो चम्मच लिया है। गाजर जो है दो पीस है जो रफली चॉप मैंने कर लिया है और प्याज है एक पीस मीडियम साइज़ का जिसे रफली चॉप मैंने किया है। और यहाँ पर अगर आप इसे और भी चटपटा बनाने के लिए आप यहाँ पर थोड़ा सा मिर्ची अगर चिली फ्लेक्स वगैरह डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। और इसे अब अच्छे से एक चम्मच से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। सारे वेजेस जो है इसमें मिक्स हो गए हैं। अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पर फूल गोभी को भी आप छोटे छोटे पीसेस में कट करके इसमें आप इसमें डाल सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने हरी मटर को जो मैंने इसे दरदरा मैंने बिल्कुल इसे ग्राइंड किया है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल फाइन पेस्ट इसका तैयार नहीं करना है, बिल्कुल दरदरा सा करना है। थोड़ा थोड़ा सा इसका पार्ट्स जो है बिल्कुल थोड़ा सा दिखना भी चाहिए, तभी टेस्ट आएगा इसमें। अब सारे को इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस अब देखिए यहाँ पर अगर बैटर आपका जो है अगर ठीक हो रहा है तो थोड़ा सा पानी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से ये देखिए थोड़ा सा बैटर जो है थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा ये फूल जाएगा क्योंकि सूजी पड़ी है तो फूलेगा ही, ऑटोमेटिक है ये। तो थोड़ा सा आप यहाँ पर पानी ऐड कर लें। अब चढ़ाएँ गैस पर एक पिन और उसमें एक चम्मच ऑयल डाल दें और यहाँ पर टू पिंच हींग डाल दें। हींग का फ्लेवर सुपर आएगा, इसलिए हींग ज़रूर से ऐड करें और इसमें डाल दें, थोड़ा सा सीजर हो जाइए। और ये जो बैटर है ये देखिए मेरी ठीक हो गई थी, मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है और इसमें अब ये देख सकते हैं बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी है इसकी। और इसमें अब बैटर को डाल देंगे सारे बैटर को। अगर आपकी गाड़ी है तो थोड़ा सा पानी इसमें थोड़ा सा डाल मिक्स करके आप बॉल को थोड़ा सा देख करके इसमें डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से कुक करना है। हाई फ्लेम फ्लेम जो है गैस का बिल्कुल हाई कर देना है और इसे अच्छे से चलाते हुए रहें, क्योंकि अगर नहीं चलाएँगे तो इसमें लम्स से हो जाएँगे। ये देखिए बहुत अच्छा सा ठीक होने लगा है। जब ठीक होने लगे तो आप इस स्टेज पे फ्रेश हरी धनिया की पत्ती इसमें डाल दें और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। सारी चीज़ों में अच्छे से मिक्स हो जाएगी, इसका फ्लेवर बहुत अमेजिंग आएगा। और इसे आप चलाते हुए रहें। गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो कर लें, कभी मीडियम कर लें, इस तरीके से आप इसे कुक करें। बस ये देखिए बहुत अच्छा सा ये ठीक होने लगा है। बहुत इस तरीके से इसे अभी और थोड़ा सा ठीक करेंगे। ये देख सकते हैं बहुत अच्छा सा ठीक होने लगा है, ये देख सकते हैं। और अब ये यहाँ पर और देखें, ये देखिए बिल्कुल मैं कट करके नहीं दिखा रही हूँ ताकि आपको बिल्कुल समझ में आ जाए कि कितना ठीक रखना है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए बहुत ही बढ़िया है। अब इस स्टेज पे करेंगे, एक प्लेट में है थोड़ा सा ऑयल लेकर के इसे ग्रीस कर लेंगे। अगर आप ट्रे लेना चाहते हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप उसको लेकर के ग्रीस कर लें और इस गैस ऑफ करके इसमें इस प्लेट में मैंने सारा मिश्रण जो है बिल्कुल इसमें डाल दिया है। अब इस इस तरीके से इसे फैला लेंगे।
इसे अच्छे से स्पैचुला से आप फैला लें, आपको जिसे सुविधा हो रही है उसे फैला लें। और ये देखिए मैंने एक प्याला लिया है जिसे के पीछे मैंने ग्रीस कर लिया है ऑयल से और इसे अब अच्छे से इस तरीके से आप कर लें, बहुत अच्छा से हो जाता है, ऐसी परेशानी नहीं होती है। अब इसे देखिए शेप देने के लिए मैंने एक स्पून यूज़ किया है। आपके पास जो भी स्पून है, स्पून के पीछे साइड से भी हो जाता है इस तरीके से। और इस तरीके से आप कर लें, इसको शेप आप दे दें स्क्वायर में, इस तरीके से आप देते हुए चले जाएं, बहुत ही अच्छा सा हो जाता है। ज़्यादा इसे जो है इसका डो जो है बिल्कुल पतला नहीं रखना है, थोड़ा सा थिक रखना है। इस तरीके से देखिए मेरा मोटा मोटाई जो है इसकी देख सकते हैं। इस तरीके से आप कर ले। अभी जो है गरम है इसलिए हो जा रहा है, दस मिनट में आपकी ये ठंडी हो जाएगी बिल्कुल। इस तरीके से आप करने के बाद इसे दस मिनट के लिए आप छोड़ दें, नहीं तो आप फ्रीज़ में भी आप डाल सकते हैं, नहीं तो दस से पंद्रह मिनट में ये सेट हो जाता है। और अब इस तरीके से ये देखिए स्क्वायर शेप में आ गया है, बहुत अच्छा सा शेप भी हो गया है। अब ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो गया है, बिल्कुल ही ठंडी हो चुकी है ये। अब इस ये, इसे कट कर लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग आप इसे कट करें, आपको जैसा पसंद है आप वैसा करें। स्क्वायर पे कर लें, आप चाहे तो ट्रायंगल में कर ले, इस किस कोई भी शेप आप अपने अकॉर्डिंग आप दे दें। इस तरीके से इस तरीके से देख सकते हैं। इस तरीके से मैंने कट कर लिया है। और ये देखिए मैं आपको बिल्कुल उठा करके दिखा रही हूँ कि ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुका है, ऐसा नहीं, ये देख सकते हैं हाथ में लेकर के मैं दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा बनता है। आप इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें ये ये रेसिपी। ये नाश्ता अगर एक बार आप बनाएंगे ना तो आपको बार बार बनाना पसंद करेंगे। आप इसे फ्राई कर सकते हैं, डीप फ्राई कर सकते हैं, शैलो फ्राई कर सकते हैं, आप इसे तवा पर भी बना सकते हैं। थोड़ा सा एक चम्मच ऑयल दे करके इसे आप रोस्ट के रोस्ट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने शैलो फ्राई किया है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसे नाश्ते को अब इसमें ऑयल में गर्म होने, ऑयल जब गर्म हो जाएगा तभी इस नाश्ते को आप डालेंगे इसमें। ऑयल जो है बिल्कुल गर्म होने के बाद ही डालें। और अब जो है हाई पहले रखें गैस का फ्लेम, फिर आप मीडियम कर लें इस तरीके से। अगर ए वन साइड जब हो जाता है तब ही इसे फ्लिप करेंगे। इस तरीके से आप फ्लिप कर लें और अच्छे से इसे फ्राई करके निकाल लेंगे। I hope कि मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को आप प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फैमिली में, दोस्तों में इसे शेयर ज़रूर करें। इस तरीके से देखिए मैंने बहुत अच्छा से मैंने जितने भी थे मेरे पास मैंने सभी को मैंने फ्राई करके निकाल लिया है इस तरीके से। ये देखिए कितना टिमटिम लग रहा है ना, जितना कितना क्रिस्पी बना है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें, बहुत ही पसंद आएगा सभी को। आप इसे सॉस के साथ, आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, आप किसी भी चीज़ के साथ इसे सर्व करें, आप इसी तरह से भी आप खा सकते हैं। ये देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है।
ये देखिए सारे पीसेस जो हैं बिल्कुल क्रिस्पी बनी हैं। इस तरीके से आप बनाएं और खाएं, एंजॉय करें, या बच्चों को खिलाएं या बड़ों को खिलाएं। इस तरीके से ये देखिए बहुत ही बढ़िया बना है। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye. एक लाइक करना ना भूलें।